हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही एक अमेजिंग वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसमें हम लोगों ने देवास आते आते मस्ती भी की थी और मस्ती के साथ साथ कुछ स्पेशल काम भी किया था, वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं dhantalawghat और dhantalawghat पर बहुत सारे बंदर हैं। तो जिस दिन हम लोग जा रहे थे उस दिन मंगलवार था और मंगलवार को बंदरों को कुछ खिलाना, स्पेशली जो चने वगैरह होते हैं वो खिलाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो हम लोग चने रख कर के लेके गए थे और वो चने हम लोगों ने बंदरों को खिलाए थे। ये देखिए, छोटे-छोटे से बंदर हैं, बच्चे हैं उनके। देखिए, देख सकते हैं आप कितने अच्छे से चने खा रहे हैं। इसके बाद हम लोग पहुंच गए थे जामगोद, जहां पर ये पवन ऊर्जा संयंत्र जो विंड मिल होती है वो लगाया गया है 1995 में, 1995 में लगाया गया था। यहाँ पर हवा को कैच करके, उसका जो प्रेशर होता है हवा का, उसको कैच करके उसे कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी के रूप में। इट मीन्स हम बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है हवा के थ्रू, उसके प्रेशर के थ्रू, और फिर प्रोडक्शन करके इलेक्ट्रिसिटी जिसे भी ज़रूरत होती है कंपनीज वगैरह को या फिर खेत खेत के लिए, तो वहाँ पर उसे दिया जाता है। तो इस तरह से देखिए, ये रोड से काफ़ी दूर था, ये जो पहाड़ी है रोड से काफ़ी दूर स्थित है, इसके कारण वीडियो बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं बन पाया। लेकिन आप देख सकते हैं ये पंखे जैसे जो घूम रहे हैं, ये पूरी मशीनें हैं जिसके थ्रू हवा से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है। ये देखिए, काफ़ी दूर से मैंने वीडियो बनाया था क्योंकि रोड काफ़ी दूर है इस पहाड़ी से, इसलिए बहुत अच्छे से कैमरा से कैप्चर नहीं कर पा रहा था। और आप देख सकते हैं कि जो पंखे हैं इस तरह से घूम रहे हैं जो कि हवा को काटते हैं, उसके प्रेशर को शायद वो कैच करते हैं और उसी से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है। सो आप देख ही सकते हैं, ये 1995 में लगाया गया था और तब से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन यहाँ पर किया जा रहा है। ये इस तरह से आप देख सकते हैं। ये जामगोद हमारे देवास से ज़्यादा दूर नहीं है, लगभग हम देवास पहुँचने ही वाले थे। किसी दिन जब मैं यहाँ पर आऊँगी तो उसका क्लियर वीडियो बनाऊँगी और आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी, तो शायद आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये विंड मिल किस तरह से वर्क करती है। जब हम लोग उस पहाड़ी पर यदि अलाउ होगा तो वहाँ जाएंगे और उस पूरे प्लांट का वीडियो मैं बनाऊंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और इसके बाद हम लोग फाइनली पहुंच ही गए थे देवास। देवास की एंट्री हम लोगों ने राजोदा साइड से ली थी, जहां पर सबसे पहले पड़ता है मीठा तालाब। सो आप देख सकते हैं कि 3-4 दिनों से बहुत ज़्यादा अच्छी बारिश हो रही थी, उसके कारण हमारा मीठा तालाब भी पूरी तरह से भर चुका है। देखिए कितना ज़्यादा पानी उसमें भर चुका है। और इस तरह से हम लोग देवास में एंट्री कर ही चुके हैं।
देखिए इस तरह से मीठा तालाब चारों साइड से फैला हुआ है इस तरह से। और उसके बाद हम लोग आ गए थे भोपाल रोड, भोपाल चौराहा के रोड पर। और यहाँ पर आप थोड़ा सा गौर से देखेंगे तो यहाँ पर है केपी कॉलेज, जो कि गवर्नमेंट कॉलेज है, साइंस कॉलेज है ये। और उसके बाद थोड़ा सा गौर से देखिएगा, यहाँ मैंने वीडियो बनाया है जो हमारी माता जी की टेकरी है उसके लिए एक रोपवे पाँच छः सालों से बना हुआ है। यदि कोई सीढ़ियों से या स्लोप से नहीं जाना चाहता है तो ये रोपवे के थ्रू जा सकता है। तो भोपाल चौराहे पर इसकी टिकट मिलती है, यहाँ पर इसका बना हुआ है जहाँ से टिकट मिलती है। ये देखिए यहाँ पर ये ट्रॉलीज वगैरह आप देख सकते हैं और इन ट्रॉलीज की जो टिकट होती है ये देखिए, ये तीन तीन ट्रॉली दोनों साइड से चल रही है। ये लगभग 80 या 85 रुपीज़ एक पर्सन का चार्ज होता है, सिर्फ एक साइड का, जाने का या फिर आने का बोल सकते हैं उसे। एक साइड का चार्ज होता है 80 या 85 रुपीज़। और उससे आप पहाड़ी पर जा सकते हैं, टेकरी पर जा कर के दोनों माता जी के और भैरव बाबा के दर्शन आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी माता जी के दर्शन करने के लिए तीन रास्ते हैं, एक स्लोप वाला है, एक रोपवे का है और एक है सीढ़ियों वाला। तो ये सीढ़ियों वाला रास्ता है, ये देखिए ये सीढ़ियों वाला रास्ता है। यहाँ से मेन एंट्री होती है सीढ़ियों के रास्ते के लिए, तो सीढ़ियों के रास्ते से भी आप जा सकते हैं। इस लगभग 100 से 120 सीढ़ियाँ हैं और माता जी के दर्शन आप आराम से कर सकते हैं। तो फाइनली हम लोग देवास में आ ही चुके हैं और इस तरह से ये हमारा चल रहा है भोपाल चौराहा वाला रोड। यहाँ से फिर आता है हमारा लाल गेट और लाल गेट के बाद आता है सयाजी, जो कि मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ सयाजी वाला, जो कि हमारा लोकल मार्केट होता है वहाँ पर। तो ये हमारा मेन रोड चल रहा है, एबी रोड जिसे बोला जाता है। ये इस तरह से एबी रोड ही चल रहा है और एबी रोड से ही हम लोगों की कॉलोनी आती है। और यहीं इसके आसपास ही यहाँ पर हमारा है बस स्टेशन, जहाँ पर सभी रूट की बसेस मिलती है। कहीं भी आपको जाना हो उसकी बसेस यहीं पर मिलती है। उज्जैन, इंदौर, भोपाल या कहीं भी आपको जाना हो, शिरडी वगैरह, तो हर रूट की बस यहीं पर से मिलती है। और उसके बाद हम लोग पहुँच चुके थे यहाँ पर आ, ये ही लाल गेट। और लाल गेट के बाद यहाँ पर थोड़ा सा हमें बहुत ज़्यादा भीड़ दिखने को मिल रही थी, क्योंकि हमें थोड़ा सा लग रहा था कि क्या प्रॉब्लम हो गई है यहाँ पर का, क्योंकि हम लोग भी पंद्रह दिनों के बाद यहाँ पर आए थे। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इतनी भीड़ क्यों है। नॉर्मली तो इतनी भीड़ होती नहीं है, बट वहाँ पर कुछ ज़्यादा ही भीड़ लग रही थी। फिर बाद में हमें पता चला कि देवास में एक हादसा हो गया, जिसमें तीन मंजिला मकान जो था वो गिर गया था, उसमें दो लोगों की मौत हो गई थी।
और शायद आठ दस लोग घायल हो गए थे। तो फिर वो हमें घर पर आने के बाद पता चला था। शायद आप ये न्यूज़ न्यूज़पेपर में भी देख सकते हैं कि ऐसा हादसा हो चुका है। तो उसके बाद हम लोग पहुँच चुके थे ये एमजी रोड। यहाँ पर हमारा गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, ये एमजी रोड है। यहाँ से हमारा गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाने के लिए रास्ता निकलता है, इसलिए इसे एमजी रोड भी बोला जाता है। मेन वैसे तो ये एबी रोड है, बट वहाँ पर यदि मैजिक वगैरह से कोई आता है तो उसे यही बोला जाता है कि एमजी उतरना है, तो वो एमजी रोड बोला जाता है, उसे टर्न लेना पड़ता है एमजी रोड के लिए। और ये फाइनली हम लोग जा रहे थे हमारी कॉलोनी साइड, तो आप देख सकते हैं इजीली। ये मैंने सामने से वीडियो कैप्चर किया था। ये हम लोगों का एबी रोड ही चल रहा है और इस तरह से हम लोग जा रहे थे। और फाइनली हम लोग फिर देवास आ ही गए थे काफ़ी दिनों के बाद। पंद्रह दिनों तक हम लोगों ने काफ़ी मस्ती की थी, मज़ा किया था, फुल नाइट मस्ती की थी, बहुत जागे थे रात में और काफ़ी इन्जॉय किया था गांव में, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद गए थे हम लोग गांव, तो काफ़ी मज़ा आया था हम लोगों को। और इसके बाद हम लोग आ गए थे देवास। तो यहाँ पर मैं मेरी कॉलोनी का और मेरे घर तक का वीडियो शूट नहीं कर पाई थी, क्योंकि हम लोगों को शाम के लिए दूध और सब्ज़ी वगैरह लेनी थी। उसके बाद मैं वीडियो शूट करना भूल गई थी। So sorry for that. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि पसंद आए तो Please Like कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much friends, take care, bye bye.